उद्यमिता विकास को जानने और समझने के बाद आइए अब उद्यमिता विकास की प्रक्रिया देखते हैं कि इसमें कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जिनको फॉलो किया जाता है और वो स्टेप्स उद्यमिता विकास में एक प्रकार का हेल्प करती हैं या मदद करती हैं। उद्यमिता विकास की प्रक्रिया को तीन चरणों में बांटा गया है। जो पहला चरण है, उस ये जो चरण होता है, ये प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग देने के पहले का चरण होता है और यहीं पे प्रशिक्षण की तैयारी ही यह तय करती है कि ये जो प्रोसेस हम कर रहे हैं या प्रशिक्षण दे रहे हैं, है ना, ये सफल होगा या असफल होगा। क्योंकि देखिए, कोई भी काम करने से पहले उसकी प्रॉपर प्लानिंग करना बहुत आवश्यक है। उसके बाद ही हम क्या कर सकते हैं, उसको आगे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं या जो हमने प्लान किया है या सोच रखा है उस मुताबिक हम कार्य कर सकते हैं। तो ये जो पहला चरण होता है, यही वो चरण होता है जिसमें कि पूरे प्रशिक्षण को प्लान किया जाता है, स्टेप बाय स्टेप कौन-कौन सी क्रियाएँ होंगी निर्धारित किया जाता है। तो पहले चरण में आइए हम कुछ क्रियाएँ देखते हैं कि इनमें जो होने वाली इम्पॉर्टेंट या महत्वपूर्ण क्रियाएँ कौन-कौन सी होती हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर स्पष्ट है, प्रशिक्षण के लिए पठन पाठन सामग्री तैयार करना, ये जो है पहला स्टेप होता है इसका। बिल्कुल सही बात है, जैसे आप क्लास में भी जाते हैं तो आपका एक सिलेबस आपको मिलता है, ठीक है, उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको बुक्स भी मिलती हैं, है ना। तो आप उन बुक्स को क्या करते हैं, रीड करते हैं। जब हम ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं, प्रशिक्षण की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर उनको जो है पठन पाठन के लिए क्या मिलता है, सामग्री दी जाती है। अब इन सामग्रियों में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, लिटरेचर हो सकता है जिन जिसमें उनके अकॉर्डिंग जिस प्रकार का प्रशिक्षण दिया जा रहा है उसके अकॉर्डिंग उनको पूरा फॉर्मेट रिटर्न फॉर्मेट में दिया हो पढ़ने के लिए, या एक बुक हो। दूसरी चीज़ एक छोटा रजिस्टर या कॉपी हो और एक पेन या पेंसिल हो। इस तरह की पठन पाठन की सामग्री दी जाती है। अगर इसमें हम देखें तो कुछ पॉइंट सामने आते हैं जो कि इस प्रकार हैं। पहला बिंदु कहता है कि भावी उद्यमियों को उद्यमीकरण, उद्यमी की आर्थिक उन्नति की में भूमिका व उद्यम स्थापित करने के लिए उपलब्ध सुविधाओं के बारे में जानकारी दी जाती है। इस, आ, इसमें जो चीज़ें सिखाई जाती हैं, जो पाठ्य पुस्तक उनको दी जा रही है या जो सामग्री दी जा रही है, उसमें जो कंटेंट हम बात करते हैं, है ना, आप लोग हमेशा आजकल एक वर्ड सुनते होंगे कंटेंट, तो इस कंटेंट की बात कर रहे हैं तो किस प्रकार के कंटेंट होंगे, इसमें जो कंटेंट होंगे उनमें उद्यमीकरण क्या होता है, उद्यमीकरण के कौन-कौन से रिसोर्सेस हैं, किस प्रकार इसमें आर्थिक उन्नति एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, उद्यमिता किस प्रकार जो है फोर्सफुली काम करेगी या बहुत सारे लोगों को एक साथ लाभ पहुंचाएगी, ये सारी चीज़ें, ये सारा कॉन्सेप्ट उसमें दिया होता है। दूसरी चीज़ ये भी होती है कि जो उद्यमिता है, जब उसका प्रशिक्षण दिया जाता है तो एक प्रेरणा की तरह दिया जाता है। ये जो लोग होते हैं, प्रशिक्षक होते हैं, एक मोटिवेटर की तरह कार्य करते हैं, जो ये बताते हैं कि उद्यमिता जो है वो केवल आ, उनको एक बोझ की तरह नहीं लेना है, बल्कि एक इंटरनल मोटिवेशन लेते हुए या आंतरिक जो है प्रेरणा लेते हुए कार्य करना है, तभी ये लाभदायक होगी। और ये लाभदायक सिर्फ उनके लिए ही नहीं होगी बल्कि समाज के लिए और देश के लिए भी होगी। फिर तीसरी बात आती है कि इस उद्यमिता के जो कंटेंट है उसमें ज़रूरी प्रबंधकीय व तकनीकी जानकारी हेतु सामग्री जुटाई जाती है और ये जो प्रशिक्षण लेने आए हैं, प्रशिक्ष जो प्रशिक्षण लेने आए हैं उनको ये जानकारियाँ सौंपी जाती हैं लिखित फॉर्मेट में। तो मतलब कौन-कौन सी ज़रूरी चीज़ें हैं, टेक्निकली हम बात करें, मैनेजमेंट के लिए बात करें, ये सारी चीज़ें उस कॉन्टेक्ट उस कंटेंट के अंदर रहती है। फिर विभिन्न एजेंसियों व संगठन के बारे में भी जानकारी यहाँ पर दी जाती है कि ऐसी कौन-कौन सी एजेंसियाँ हैं, ऐसे कौन-कौन से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, इनके बारे में जानकारी दी जाती है कि कौन-कौन से ऐसे संगठन हैं जो आर्थिक रूप से उनको विकास एवं विस्तार करने में मदद करेंगे या हेल्पफुल सिद्ध होंगे। फिर विभिन्न परियोजनाओं की रिपोर्ट को उपलब्ध कराना ताकि प्रतिभागी उनके बारे में जान सके। तो बिल्कुल सही बात है। अभी तक देखिए, हर चीज़ को पढ़ने से पहले जो पुरानी चीज़ें, हिस्ट्री हम अगर बात करें तो उसकी हिस्ट्री जानना ज़रूरी है कि लोग किस तरीके से आगे बढ़े हैं, ठीक है। तो ये जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे किस तरह की हिस्ट्री सामने आएगी कि पहले कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स है ना शुरू हुए हैं और उन प्रोजेक्ट्स पे किस तरीके से काम हुआ है, ठीक है। तो अगर प्रोजेक्ट सक्सेसफुल है तो बिकॉज ऑफ विच रीजंस, किन कारणों से वो सक्सेसफुल रहा है, ठीक है। अगर अनसक्सेसफुल रहा है तो वो कौन से कारण थे जिनके कारण वो अनसक्सेसफुल हुआ है, तो उन पे कैसे कदम उठाए जा सकते थे या उसके बाद उठाए गए जिससे वो जो प्रोजेक्ट जो अनसक्सेसफुल हो रहा था वो बाद में जाकर के सक्सेसफुल हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो प्रशिक्षण के पठन पाठन सामग्री के अंतर्गत निर्धारित की जाती है या उनके कंटेंट के रूप में उनको प्रोवाइड की जाती है या दी जाती है। फिर बात आती है प्रथम चरण में ही दूसरा बिंदु आप देख रहे हैं कि योग्य व्यक्तियों का चुनाव होता है। बिल्कुल सही बात है। सबसे बड़ी बात ये है कि अब हमें जिन्हें प्रशिक्षण देना है, ठीक है, या जिनको प्रशिक्षण के लिए आमंत्रित करना है, वो योग्य व्यक्ति कौन है, है ना। तो ये जो योग्य व्यक्ति होते हैं वो कहाँ कहाँ से लिए जाएंगे? रिसर्च एंड डेवलपमेंट से लिए जाएंगे, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ यानी विश्वविद्यालयों से लिए जाएंगे और या मैनेजमेंट शिक्षा संस्थानों से लिए जाएंगे। अलग-अलग जगहों से इनका चुनाव किया जाता है। इनमें से तो कुछ जो है प्रशिक्षक ही स्वयं होते हैं जो प्रशिक्षण देने आएंगे, और कुछ जो होते हैं जो प्रशिक्षण के लिए ही वहाँ पर आएंगे एज ए कैंडिडेट और एज ए स्टूडेंट हम भी कह सकते हैं। फिर बात आती है विज्ञापन की। विज्ञापन इसलिए दिए जाते हैं कि लोगों तक ये बात पहुंचे कि यहाँ पर इस प्रकार का प्रशिक्षण दिया जा रहा है और जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हैं या जो इस तरह के पढ़ाई या शिक्षण संस्थानों से रिलेटेड लोग हैं जिनको ये ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करना एक इंटरेस्टिंग टास्क लगता है या उनको लगता है कि भविष्य में ये चीज़ें क्या हो सकती हैं, उनको फ़ायदा पहुंचा सकती हैं, तो ये विज्ञापन मदद करेंगे लोगों को निमंत्रण देने के लिए। फिर अगला बिंदु आता है जो कहता है भावी उद्यमियों का चुनाव। बिल्कुल सही बात है। जब विज्ञापन की बात आई, विज्ञापन के बाद जो बात आती है अब भावी उद्यमियों का चुनाव, क्योंकि प्रशिक्षण जो है एक हाई लेवल प्रोग्राम का चल रहा है, तो हमको ऐसे लोगों का चुनाव करना है जो कि इस प्रशिक्षण को लेने योग्य हैं, ठीक है। तो ये क्या नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कितने हो सकते हैं? 30 से 40, इससे बढ़कर नहीं। और किस बेसिस पे चुनाव होना है? पहली बेसिस ये होगी कि जो एप्लीकेशन आए हैं, है ना, जैसे आप लोग देखते होंगे कि जब हम इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो जब रेज्यूम जाता है हमारा तो सिलेक्शन पहले उस बेसिस पे होता है कि जिस पोस्ट के लिए हम जा रहे हैं क्या हमारा जो रेज्यूम है अप्रोप्रिएट है कि नहीं, उसके अकॉर्डिंग है कि नहीं। तो सेम चीज़ यहाँ भी हो रही है कि जब जो व्यक्ति या जो प्रशिक्षण के लिए कैंडिडेट्स आ रहे हैं, वो कैंडिडेट्स के जब प्रार्थना पत्र आ रहे हैं तो उनकी जो प्रार्थना पत्र है वो अप्रोप्रिएट है कि नहीं, उनमें दी गई जो जानकारियां हैं वो आ, एक उद्यमी बनने के लायक है कि नहीं, सही व्यक्ति को, क्योंकि हमको क्या देना है, प्रशिक्षण देना है। और सही दूसरी चीज़ ये कि उद्यमियों को प्रशिक्षण देने से पहले, क्योंकि एक हाई लेवल का प्रशिक्षण है, एक प्रकार का साक्षात्कार होना भी ज़रूरी है, क्योंकि उससे उस व्यक्ति की मानसिक स्थिति का पता चलता है, उसकी चिंतनशीलता का पता चलता है, उसकी डिफरेंट एबिलिटीज़ है ना, जो गुण हैं, जो उद्यमी में गुण होना चाहिए, जैसे कि रिस्क टेकिंग एबिलिटी है ना, ठीक है, उसके डिसीजन मेकिंग एबिलिटी, ये ऐसे अलग अलग जो गुण हैं, जो पंद्रह गुणों की मैंने चर्चा की थी, वो सारे गुणों उनको हम जान सकते हैं साक्षात्कार के द्वारा। तो कुछ चरण हैं, जैसे कि मैंने डिस्कस किया कि प्रार्थना पत्र देख करके, उसमें लिखी जानकारी को पढ़ करके, साथ ही साथ साक्षात्कार के द्वारा ही हम उन उद्यमियों का चयन करेंगे जिन्हें क्या कर देना है, हमें प्रशिक्षण देना है। तो बच्चों ये पहला चरण था। पहले चरण में आपने देखा कि प्रशिक्षण के लिए पठन पाठन सामग्री तैयार करना है। फिर आपने देखा कि योग्य व्यक्तियों का चुनाव करना है। तीसरी चीज़ आपने देखी कि विज्ञापन देना है और चौथी चीज़ आपने देखी कि भावी उद्यमियों का चुनाव करना है। तो ये प्रथम चरण की बात हुई। आइए अब हम देखते हैं कि इसके द्वितीय चरण में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड है या समाहित हैं। अगर हम द्वितीय चरण की बात करें तो ये वो अवस्था है जिसमें प्रशिक्षण दिया जाता है। यहाँ पर प्रशिक्षण के समय बहुत सारी एक्टिविटीज़ कराई जाती है, जैसे कि आप लोगों ने प्रैक्टिकल्स किए होंगे तो कुछ प्रैक्टिकल प्रोग्राम्स भी कराए जाते हैं। साथ में अब क्योंकि ये एक उद्यमियों के लिए प्रशिक्षण है तो बाजार का सर्वेक्षण है ना, मार्केट रिसर्च करना भी ज़रूरी है, कुछ उस प्रकार का। फिर अनुसंधान प्रक्रिया भी कराई जाती है और विपणन की यानी मार्केटिंग की भी जानकारी दी जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो कि मैनेजमेंट से रिलेटेड है, सेल्स से रिलेटेड है, इन एक्चुअली ये पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से या हम कह सकते हैं ENTREPRENEURSHIP DEVELOPMENT से या उद्यमी विकास से रिलेटेड है, इसीलिए इस चरण में ये सारे स्टेप्स को फॉलो किया जाता है। अब बात आती है कि इनमें कौन-कौन से तरीके अपनाए जा सकते हैं। तो बिल्कुल बिल्कुल आपकी क्लासरूम की तरह ही इसमें लगभग सिमिलर या एक जैसे तरीके अपनाए जाते हैं। पहला तो होता है लेक्चर मेथड, जिसमें कि जो प्रशिक्षक है वो क्या करेगा, लेक्चर देगा, कुछ उनको किसी कॉन्सेप्ट के बारे में बताएगा, डिटेल्स देगा। जैसे कि मैं अगर आपको यहाँ खड़े होकर के कुछ जानकारियाँ दे रही हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, लेक्चर मेथड का इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर दूसरी बात आती है लिखित निर्देश विधि। इसमें क्या करेंगे, जितने भी उनके कंटेंट से रिलेटेड बातें हैं उसको एक लिखित फॉर्मेट में या लिखित पत्र में उनको क्या कर देना, हैंड ओवर कर देना। जैसे कि आप लोग अगर नोट्स बनाते, राइट, आप लोग नोट्स बनाते तो ये क्या कर रहे हैं, आपको टीचर जब नोट्स बनवाते हैं तो ये लिखित निर्देश दे रहे हैं ना आपको, आपको क्वेश्चन आंसर्स दे रहे हैं, आपको बुक के एक्सरसाइजेस करा रहे हैं, है ना, आपको अकाउंट्स में क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं, तो ये क्या है, लिखित निर्देश दे रहे हैं, ठीक है। फिर बात आती है प्रदर्शन विधियां की या प्रयोगात्मक विधि की। यहाँ प्रैक्टिकल नॉलेज से रिलेटेड बातें आ रही हैं कि आपको सीधा मार्केट में उतार दिया जाए उद्यमी को और वहाँ का क्या किया जाए, उनको सर्वेक्षण कराया जाए, ठीक है, अनुसंधान प्रक्रिया समझाई जाए, फिर विपणन की जानकारी दी जाए, उसके लिए अलग अलग डिवीज़न में उनको जानकारी देने के लिए ले जाया जाए कि वो स्वयं प्रत्यक्ष वहाँ जा कर के चीज़ों को अनुभव करें, है ना, जानकारियों को प्राप्त करें, ठीक है। तो इस तरीके से एक प्रैक्टिकल या प्रयोगात्मक विधि को हम समझ सकते हैं। फिर बात आती है सम्मेलन व मुलाकातों की। तो इसमें क्या होता है, एक्सपर्ट्स को बुलाया जाता है। एक्सपर्ट्स कौन होते हैं? अब वे लोग जो इन सभी प्रक्रियाओं से होकर गुजर चुके हैं या वे ऑलरेडी एक बहुत बड़े उद्यमी हैं, तो उनके पास क्या होगा, बहुत सारा एक्सपीरियंस होगा, है ना, शेयर करने के लिए, बताने के लिए कि उनके जीवन काल में कैसी कैसी घटनाएँ हुई और उन्होंने अपने उद्यम का स्टार्टिंग कहाँ से की, उसका विकास कैसे हुआ, साथ ही साथ कौन-कौन सी समस्याएँ आई उद्यम के विकास में। तो ये सारा एक्सपीरियंस वो क्या कर सकते हैं या वो क्या करते हैं, जो प्रशिक्षण लेने आए हैं उनके साथ ये सारे जो जितने भी अपने एक्सपीरियंस हैं, अपना ज्ञान है, वो सारी चीज़ें उनके साथ शेयर करते हैं। ये एक प्रकार का ज्ञान है और हम कह सकते हैं एक प्रकार का डेटा है मनुष्य के लिए, क्योंकि अगर मनुष्य स्वयं जा करके एक एक से पूछे तो उसको काफ़ी समय लगता है, ठीक है। लेकिन अगर कोई विद्वान आकर के स्वयं एक बहुत बड़े ग्रुप को 30 से 40 प्रशिक्षण लेने वाले विद्यार्थियों को अगर आ करके वो डेटा उपलब्ध कराए तो ये बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। तो इसे ही हम कह सकते हैं सम्मेलन व मुलाकातें, इसके अंतर्गत यही चीज़ें आती हैं। फिर बात आती है व्यक्तिगत प्रशिक्षण। जब किसी एक आ, मतलब इंडिविजुअल टॉपिक पे अगर बात करनी है किसी बारे में या किसी विशेष व्यक्ति से, है ना, तब इसे हम व्यक्तिगत प्रशिक्षण कहते हैं। इंडिविजुअल तौर पर या एकाकी तौर पर प्रशिक्षण देना ही व्यक्तिगत प्रशिक्षण है। फिर बात आती है सामूहिक प्रशिक्षण। ये ग्रुप में जब लोगों को एक साथ प्रशिक्षण दिया जाता है तब उसे हम सामूहिक प्रशिक्षण कहते हैं। और फिर ये द्वितीय चरण के ये जो तरीके थे ये इतने ही थे, मतलब इनके अंतर्गत आप इन तरीकों को जानते हैं और इसी के थ्रू ही क्या होता है, द्वितीय चरण में क्या किया जाता है, प्रशिक्षण जो है व्यवस्था उपलब्ध कराई जाती है। तीसरे चरण में हम आते हैं इसके बाद। तीसरे चरण में क्या होता है, ये प्रशिक्षण के बाद की अवस्था होती है, ठीक है। अब प्रशिक्षण दे दिया है, पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम कंप्लीट हो गया है, अब बात आती है फीडबैक और फॉलोअप की, है ना, या हम कह सकते हैं कि लोगों से जानकारी लेना कि आपने क्या सीखा, क्या समझा, ठीक है। तो इसमें कुछ चीज़ें आती हैं जो कि एक जो प्रशिक्षण देने वाले हैं प्रशिक्षक, साथ ही जो लोग, जिन लोगों ने इस प्रकार के प्रशिक्षण प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया है, उनके कुछ कार्य होते हैं कि कुछ बिंदुओं पर चर्चा करना, उनको समझना और उनको सुधारने की कोशिश करना भविष्य के लिए। तो वो कौन-कौन से पॉइंट्स होते हैं, आइए देखते हैं।
पहला पॉइंट तो ये होता है कि क्या जो प्रोग्राम, ट्रेनिंग प्रोग्राम पहले प्लान किया गया था वो उसी अनुरूप या उसी के अनुसार वो ट्रेनिंग प्रोग्राम पूरा हुआ है। दूसरी बात ये आती है कि यदि नहीं तो जो प्लानिंग की गई थी वो कितनी अलग हुई, है ना, कितनी हटकर हुई और इसके पीछे क्या कारण था, क्यों हुआ ऐसा, ठीक है। और तीसरी बात ये होती है कि अब उन कमजोरियों को हमको पता करना है और भविष्य में उन कमजोरियों को सुधारने का कार्य करना है। अगली बार प्रशिक्षण प्रोग्राम का ऑर्गेनाइज किया जाए तो उस समय क्या हो, ये गलतियां दोबारा से ना हो। तो बच्चों, इस तरीके से हमने उद्यमी विकास प्रोग्राम के प्रोसेस को या उसकी प्रक्रिया को जाना है, जिसे हमने तीन चरणों में बांटा था। पहला चरण जो होता है ये प्रशिक्षण कार्यक्रम के पहले का चरण होता है, ठीक है। यह प्लानिंग वाली बात आती है, यही निश्चित करता है कि प्रशिक्षण प्रोग्राम कितनी हद तक सफल या असफल होगा। दूसरा चरण होता है जहाँ पे प्रशिक्षण प्रोग्राम दिया जाता है, ठीक है, अलग-अलग विधि से अलग-अलग तरीकों से दिया जाता है। और तीसरा जो अंतिम चरण होता है ये फीडबैक या फॉलोअप का चरण होता है, अर्थात ये प्रशिक्षण के बाद का चरण होता है। प्रशिक्षण ट्रेनिंग प्रोग्राम दे दिया, अब उसके बाद फीडबैक या फॉलोअप लेना है। तो इस तरीके से आशा है आपको ये उद्यमी विकास की जो प्रक्रिया है वो अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। आइए अब देखते हैं उद्यमिता विकास प्रशिक्षण के प्रकार, types of entrepreneurial development training programs, ठीक है। तो ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स दिए जाते हैं ये बेसिकली इनका जो उद्देश्य हम कह सकते हैं यह होता है कि जो भावी उद्यमी हैं उनको अंत तथा बाय मोटिवेशन या प्रेरणा के थ्रू मोटिवेट करना, प्रेरित करना कि वह उद्यम के क्षेत्र में आगे बढ़ें और साथ-साथ वो इस क्षेत्र में विकास एवं विस्तार करें। दूसरी चीज़ ये होती है कि इसमें कई ऐसी संस्थाएं, है ना, इंस्टीट्यूशंस की बात कर रही हूँ मैं, आ, काम करती हैं जो कि ट्रेनिंग प्रोग्राम को या प्रशिक्षण को ऑर्गेनाइज करती है या संचालन करती है। और ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं इनका जो ड्यूरेशन होता है या इनकी अवधि या काल होता है छः हफ्तों का होता है, साथ ही साथ हम इसे 45 दिनों का भी मान सकते हैं। आइए अब देखते हैं कि तो ये 45 दिनों की या छः हफ्तों के ट्रेनिंग प्रोग्राम के दौरान किस प्रकार की प्रशिक्षण व्यवस्था की जाती है और क्या-क्या चीज़ें इनके अंतर्गत ली जाती हैं। जैसे कि अब स्क्रीन पर कुछ बिंदु दिए गए हैं, आइए उन्हें समझने की कोशिश करते हैं। पहला बिंदु कहता है कि उद्यमिता परिचय प्रशिक्षण यानी एंटरप्रेन्योर इंट्रोडक्शन ट्रेनिंग। ये एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन ट्रेनिंग के जैसा ही होता है, जैसे कि अगर हम किसी ऑफिस में काम करने जाते हैं, हम किसी पोस्ट को हैंडल करने वाले हैं। तो इस इंडक्शन प्रोग्राम में क्या होगा या इंट्रोडक्शन प्रोग्राम में क्या होगा कि आपको उस पोस्ट में क्या-क्या काम करने होंगे, किस प्रकार के डिसीजंस लेने होंगे, कंप्यूटर पे अगर वर्क करना है तो किस फॉर्मेट पे, किस एप्लीकेशन में, किस सॉफ्टवेयर में काम करना होगा, इनसे जुड़ी सारी चीज़ सिखाई जाती है। तो उसी तरीके से अगर हम उद्यमिता की बात करें, यहाँ जो परिचय प्रशिक्षण दिया जाता है इसमें सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं और बताई जाती हैं कि मार्केट कैसा है, उद्यम की स्थापना कैसे होती है, उद्यम के लिए जो संसाधन की आवश्यकता है वो कहाँ से लिए जाते हैं, जो डिसीजंस लेने हैं वो किस तरह लिए जाएंगे, मार्केट का सर्वेक्षण समय-समय पर क्यों ज़रूरी है, कब करना चाहिए और इसमें और भी क्या-क्या बेसिक चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, सारी चीज़ें इसके अंतर्गत जो है सिखाई जाती हैं। फिर दूसरा बिंदु कहता है कि अभिप्रेरण प्रशिक्षण यानी मोटिवेटिंग ट्रेनिंग। अब यहाँ पर उद्यमियों को प्रेरित किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है कि वह आगे चल के इस प्रकार के कार्यों को आगे बढ़ाएं और उनका विकास करें। क्या होता है कि ये जो कार्य है इतना सीधा और सरल नहीं है जितना ये दिखता है। एक्चुअली अगर हम बात करें तो उद्यमी वो व्यक्ति होता है जिसमें कि अलग-अलग तरह के गुणों के साथ-साथ एक सबसे इम्पोर्टेंट गुण पाया जाता है जो है रिलेशनशिप मेंटेन करने का गुण, यानी लोगों से एक अच्छा परिचय बना के रखना, उनसे साथ अच्छा संबंध बना के रखना। क्योंकि एक उद्यमी वही व्यक्ति होता है, अगर उसे अपने उद्यम को सफल बनाना है तो उसके लिए कई प्रकार के लोगों की आवश्यकता होती है, और अगर उसके संबंध इन सभी व्यक्तियों से अगर अच्छे रहेंगे, मधुर रहेंगे, तो उसका कार्य जो है आसानी से हो जाएगा। लेकिन यही अगर बात आती है उसके संबंध अच्छे नहीं रहेंगे तो उसके कार्यों में बहुत सारी परेशानियों का सामना उसे करना पड़ेगा। तो ये एक मोटिवेटर की तरह होता है जो यह सिखाता है कि किस तरीके से अपने अंदर उन गुणों को लाना है और अपने में कुछ अच्छे गुणों या अपने में कुछ बदलाव करने हैं जिससे कि हम जो हैं एक अच्छे उद्यमी की तरह प्रस्तुत हो सकें और साथ ही वह कार्य कर सकें। और साथ ही साथ ये ये भी प्रेरित करते हैं, क्योंकि एक उद्यमी को बहुत सारे कानूनों, नियमों जो कि शासन के द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है, उन नियमों कानूनों का पालन करते हुए ही आगे बढ़ना पड़ता है। तो इन सभी चीज़ों को लेते हुए एक व्यक्ति एक अच्छा उद्यमी कैसे बन सकता है, इस चीज़ की प्रेरणा भी इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में दी जाती है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा बिंदु कहता है कि प्रबंधकीय कौशल का विकास, डेवलपमेंट ऑफ मैनेजरियल स्किल्स। अब देखिए मैनेजरियल स्किल्स कौन-कौन से होते हैं।
चीज़ों को एकत्रित करना, ठीक है, उनको एकत्रित करने के बाद उनका किस तरीके से अच्छा इस्तेमाल हो सकता है वो करना, उन पर नियंत्रण रखना, ये सारी चीज़ें मैनेजमेंट से रिलेटेड है ना, प्रबंधन से रिलेटेड सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होती है। साथ ही साथ अब एक उद्यमी उद्यम चला रहा है तो उससे अकाउंटेंसी किस तरह मैनेज करना है और नियमों और कानूनों के जो शासन के द्वारा निर्मित हैं उसके लिए डॉक्यूमेंट्स कैसे प्रिपेयर होंगे, कौन से प्रिपेयर होंगे, और साथ ही जिस तरह का प्रोडक्शन कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, उस तरह के लिए किस प्रकार के स्किल्ड वर्कर्स या कुशल कार्य कर्मचारियों की आवश्यकता होगी, उनको पहचानना, ये सारी स्किल्स जो है वो इस कार्यक्रम के, यानी हम कह रहे हैं जिस प्रशिक्षण कार्यक्रम की बात कर रहे हैं उस कार्यक्रम के अंतर्गत इस तरह के प्रबंधकीय कौशल का विकास किया जाता है, जिससे कि जो आने वाला उद्यमी है उसका प्रबंधन में जो हाथ हो वो बहुत मजबूत हो, वो अच्छी तरीके से प्रबंधन कर सके। अगला बिंदु हम स्क्रीन पर देखते हैं। अगला बिंदु कहता है कि परियोजना प्रबंध का प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। अब बच्चों आप देखिए, कोई भी उद्यमी है वो किसी एक प्रोजेक्ट पे कार्य कर रहा है तो उस पूरे प्रोजेक्ट को वो किस तरीके से मैनेज करेगा, कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखेगा, कौन-कौन सी बातें उसके सामने आएंगी, ये सारी बातों को इसके अंतर्गत सिखाया जाता है। जो बेसिक चीज़ अगर बात करें तो ये क्या-क्या इन वो इंक्लूड होती है इसमें, ये कि जब हम परियोजना प्रबंध की बात कर रहे हैं तो उसके अंतर्गत नियोजन एवं निर्देशन की प्रक्रिया से है और उसकी उत्पत्ति से पूर्ण होने तक है। निश्चित समय एवं लागत के अंदर दिए गए जोखिमों का सृजन भी इसमें किया जाता है। मतलब एक प्रोजेक्ट लिया गया है और उस प्रोजेक्ट को किस तरीके से आगे बढ़ाया जाएगा। किसी भी काम को करने के लिए बहुत सारी चीज़ें लगती हैं, जैसे ऑब्जर्वेशंस करना, मतलब आंकलन करना, ठीक है, और चीज़ों को नियंत्रण में रखना, उसको सुचारू रूप से आगे बढ़ाना, फिर आगे चल के जो समस्याएं आ रही हैं उनके लिए समाधान ढूंढना, और अंत तक जब तक जो उद्देश्य के लिए उस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई है उस प्रोजेक्ट का अंत ना हो जाए, उस उद्देश्य पूर्ति तक कार्य करना, ये सारी चीज़ें परियोजना प्रबंध प्रशिक्षण के अंतर्गत सिखाई जाती हैं। कुछ बातों का समावेश इसमें होता है जो कि आपके स्क्रीन पर हैं। वो बातें होती हैं कि जो व्यवसायी होता है उसमें विचारक की खोज होती है, परियोजना की अवधारणा का विकास होता है, फिर परियोजना की पहचान करने वाली बात होती है, परियोजना किस प्रकार डिज़ाइन की जाएगी, परियोजना की रिपोर्ट कैसे प्रिपेयर होगी और परियोजना में कितनी लागत आएगी, प्लांट लेआउट कैसा होगा और परियोजना पे नियंत्रण किस प्रकार रखा जाएगा, ये सारी चीज़ें जो हैं परियोजना प्रबंध के प्रशिक्षण के अंतर्गत सिखाई और समझाई जाती हैं।
अगला बिंदु आता है परियोजना संरचनात्मक अध्ययन यानी प्रोजेक्ट स्ट्रक्चरल स्टडी। तो स्ट्रक्चरल स्टडीज से जैसे हम समझ सकते हैं कि किसी भी प्रोजेक्ट को एक प्रॉपर स्ट्रक्चर के अंतर्गत स्टडी करना है ना। हर चीज़ का एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है। जैसे आपकी बॉडी है एक प्रॉपर स्ट्रक्चर फॉर्मेट में, सिर की जगह सिर है, कंधे की जगह कंधा है, हाथ की जगह हाथ है, पाँव की जगह पाँव है, तो ये हमारे स्ट्रक्चर है। अगर ये उल्टा सीधा हो जाए तो पूरा स्ट्रक्चर गड़बड़ हो जाएगा, नहीं? तो वैसे ही किसी भी काम करने को एक तरीका होता है, तो अगर ये तरीका सही नहीं होगा तो क्या वो काम पूरा ठीक से हो पाएगा? नहीं। इसीलिए इन प्रशिक्षण कार्यक्रमों में इस तरह की स्ट्रक्चरल स्टडी भी कराई जाती है, जिसमें कि लघु उद्योगों की स्थापना कैसे हुई या कर सकते हैं, साथ में लाइसेंस कैसे मिलेगा और सरकारी नीतियों में किस प्रकार की छूट मिल सकती है, कौन सी रियायतें मिल सकती हैं, साथ ही साथ कौन से अनापत्ति प्रमाण पत्र इन प्रोजेक्ट के अंतर्गत लिए जाने चाहिए, संगठन का स्वरूप कैसा होगा, ये सारी चीज़ें, इन विषयों की जानकारी जो है इस स्ट्रक्चरल स्टडी के अंतर्गत दी जाती है, या हम कह सकते हैं इन संरचनात्मक अध्ययन के अंतर्गत दी जाती है। अंतिम बिंदु होता है संयंत्र का अवलोकन यानी प्लांट लेआउट। अब सबसे बड़ी बात आती है यहाँ प्रैक्टिकल नॉलेज की। आप भाई जाइए, आप खुद ही जाकर के मार्केट रिसर्च करिए, मार्केट स्टडी करिए, प्रैक्टिकल नॉलेज गेन करिए और उसके बाद एक अपना सिनॉप्सिस रेडी करके एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट रेडी करके सबमिट करिए। तो ये संयंत्र का अवलोकन करना मतलब स्वयं जा करके लेआउट का समझना, उसका अध्ययन करना और उसके बारे में अपना एक व्यू रखना, जिसके लिए हम रिपोर्ट प्रेजेंटेशन भी कहते हैं, और अपनी बातों को रखना। तो समटाइम्स ये रिपोर्ट प्रेजेंट की भी जाती है, sometimes it is more than enough कि इस चरण को फॉलो किया जा रहा है या इस स्टेप को फॉलो किया जा रहा है। तो बच्चों इस तरीके से हमने उद्यमिता विकास प्रशिक्षण के प्रकार को जाना है और समझा है।